Hello everyone, welcome back to Zero YouTube channel, this is Shivani Keswani तो आज इस वीडियो में मैं अपना SBI PO 2021-22 का रिजल्ट आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मैं अपना scorecard दिखाऊंगी आपको कि मेरे mains में कितने marks आए, interview में कितने marks आए और overall मेरे क्या marks रहे, क्या मेरा selection हुआ या नहीं हुआ, वो सब मैं इस वीडियो में आपके साथ discuss करने वाली हूँ वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ, यह मेरा पहला attempt था, तो आओ, अब start करते हैं सबसे पहले यहाँ पे आप मेरा नाम देख सकते हो, शिवानी केषवानी, जनरल क्याटेगरी है मेरी और यहाँ पे आप मेरा roll number और registration number देख सकते हो यह roll number आपको roll number वाली pdf में नहीं मिलेगा, क्योंकि मेरा selection नहीं हो पाया है अब पहले marks देख लेते हैं, फिर मैं बताती हूँ आपको कितने से रहे गया यहाँ पे अगर आप मेरा main examination का score देखोगे, तो 124.10 रहा यहाँ पे मेरी cut-off सिफ 94.85, मतलब cut-off से काफी अच्छा score मेरा रहा लगबख 20-30 number जादा है मेरे cut-off से, तो mains में काफी अच्छा score रहा लेकिन interview में कम score रहने की वज़े से, interview में 50 में से 32 score रहा मेरा हाला कि cut-off से 20 गई है, बट score कम रहा, इस वज़ा से मुझे लगता है कि interview में थोड़ा और अच्छा score होता, यह सिर्फ एक नंबर भी जादा होता है तो selection हो जाता, क्योंकि यहां पे जब हम final score देखेंगे और इसका जब conversion वाला ratio देखेंगे, तो मेरा 25 को convert किया गया है मतलब यह जो पूरा interview का score है, 50 को 25 में convert कर दिया है तो 32 को 16 दिया है इनोंने, तो अगर 33 होते तो 16.5 हो जाते तो यहां पे मेरा score 53.23 बना overall और general की cutoff 53.40 रही मतलब 0.17 से मेरा score कम रहा और इस वज़ा से यहां पे लिखाया है sorry you are not selected हाला कि मेरा जो waiting list जब out होगी first waiting list में ही हो जाएगा most probably लेकिन जब obviously इसमें नहीं निकला तो बहुत बुरा लगा थोड़ा सा जटका तो लगता ही है हाला कि पहला attempt रहा मेरा तो बहुत कुछ मैंने सीखा भी जो मेरी journey रही है SBI PO की पूरी preparation की उसमें मैंने बहुत कुछ सीखा और अगली बार किस तरीके से मुझे प्रिप्रेयर करना है वो भी मुझे पता है बट वही है थोड़ा बुरा तो लगता ही है जब नहीं हुआ है तो बट कोई नहीं हुआ है तो क्या कर सकते हैं जब waiting list निकलेगी तब का तब सोचेंगे कि join करना है या नहीं करना है और मेरा इतना जादा मन भी नहीं था join करने का बट all right अब जो भी हुआ हटाओ इन सारी बातों को मैं हमेशा यही सोचती हूँ कि जो होता है अच्छे के लिए होता है तो इसमें भी जरूर कुछ ना कुछ अच्छा होग हुआ रहा होगा और आज से 6 महीने 7 महीने बाद क्या होने वाला है उसके बाद ही मैं डिसाइड कर पा इसकोर्स काफी अच्छे है ठीक है इंटर्वी में थोड़ा कम रह गया इंटर्वी के लिए महनत करने की जरूरत है तो यह पूरा मैंने आपको बता दिया इस BIPO का अब लोग बताओ कॉमें अपका हुआ या नहीं हुआ आपकी कितने मांक्स रहे और आपको कितना कुछ स